क्लास नाइंध में आगे देखते हैं लेप्रिक आइडेटिटीज में कोश्चन यह इसको सिंप्लिफाई करना है 6N-N और उज़े रैकेट में 36M2 तर 6MN plus N2 minus 3M plus 2N का बोल करना है देखिए इसको कहते करेंगे सिंपल इन दोनों को देखिए इन दोनों मैं आपको फॉमला दिखाई बढ़ा होगा इसका AQ minus B का समझते आ रहे है कैसे 6M कैसा बेहर करेगा A जैसा और N कैसा बेहर करेगा A minus B A का S square plus B का S square plus AB plus AB का मतलब this into this 6M into N6M आ रहे है इसका मतलब यह थारा मिलागे क्या बन जाएगा A का Q minus B का Q और A जैसा कौन यहाँ 6M तो 6M का Q minus N का Q एक तो यह आ गया तुमारा यह यहाँ से लेके यहाँ तक फॉमला बन क्या और फिर जा लगा है minus और ब्लाकेट पे क्या है 3M plus 2N का whole Q यह वाला फॉमला बन होता है अगर आपको यादो A plus B का whole Q क्या होता था? A Q plus B A plus B का whole Q बन होता था A Q plus B Q plus 3AB plus ब्रैकेट ब्रैकेट में A plus B यह यह वाला फॉमला था? तो इसको देख लेते हैं यह तो ऐसे रहेगा आपना 6M का whole Q minus N का whole Q minus bracket पे इसको whole दीज़े फॉमला लगाएं लेकिन आपको ब्रैकेट पे रखना है ज्यां रखना है, ब्रैकेट पे रखना है इसको जब इसका फॉमला लगाएंगे तो इसको ब्रैकेट पे रखना है A plus B का whole Q A Q मतलब 3M का Q Q plus BQ मतलब 2N का Q plus 3AB 3M into 2N 3AB इसको ब्रैकेट A plus Q 6, 6 जब 36 36 into 6 216 216 M Q minus M Q minus जेक ये कितना हो जाएगा 27M का Q 3, 3s are 9, 3s are 27 ये कितना हो जाएगा 2, 2s are 4, 2s are 8 8M Q plus 3, 3s are 9, 2s are 18 18MM और रैकेट में 3M plus 2M 3M plus 2 3M plus 2 अब ये कितना हो जाएगा minus 27M Q minus plus minus 8N Q minus plus minus 18M N और रैकेट में 3M plus 2M को दिक्रत है, इसका sign change नहीं होगा इसका नहीं होगा इसका नहीं होगा इसका होगा इसका होगा बस कितना हो जाएगा 216 M Q माइनस M Q अच्छा, ओके ये देखे, like thumbs है, ये बाला, ये बाला 216 minus 27 जब उपे तो दिक्ता आएगा 16 minus 7 कितना बालाएगा 9 यहाँ दिरो होगा, यहाँ से बालाएगा 10 minus 2 189 यह हो जाएगा 159 M का Q ये बाला ये बाला है और देखे, minus M Q minus 8 M Q कितना हो जाएगा minus 9 M Q minus minus plus sign लगेगा minus इसको bracket open कर दो minus 18 into 3 54 M into M M square N minus plus minus 18 36 M N ये ओके जेके इस तरीके से याँ तो final answer है 189 M Q minus 9 M Q minus 54 M square N minus 36 M N square ओके सेम ऐसा ये question है ये मुझे करके दिखाएगे कैसे होगा देखे, 7 X Q plus 8 Y Q minus bracket में 4 X plus 3 Y दूर्टे bracket में 16 X square minus 12 X Y plus 9 Y square ये question करके दिखाएगे इसमें लिहार रखना है इसमें कौन सा फॉर्मूला लगी रहे हैं दो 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 है इसमें कौन सा फॉर्मूला लगी रहे हैं दो दो है 4 X का Q plus bracket open करके solve करके इसको दिखाएगे प्रूर्मूला लगी रहे हैं अप्रूर्मूला लगी रहे हैं